दोस्तों, कैसे आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी बढ़िया होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि stashfin ऐप से loan kaise apply किया जाता है। दोस्तों, अगर आप लोन की तलाश कर रहे हैं और आप इंस्टेंट लोन पाना चाहते हैं तो stashfin एक ऐसा लोन एप्लीकेशन है जिसमें आपको एक हज़ार रुपये से लेकर पाँच लाख रुपये तक का लोन मिल जाता है। दोस्तों, अगर आपका cibil score ख़राब भी होता है, अगर आपका cibil score डाउन भी होता है और अगर आप इसमें लोन अप्लाई करते हैं फिर भी आपको लोन इसमें मिल ही जाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि कैसे stashfin ऐप से लोन के लिए अप्लाई किया जाता है और साथ के साथ उस पैसे को बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफ़र किया जाता है। तो मैं आपको इस वीडियो में बिल्कुल न्यू प्रोसेस में दिखाने वाला हूँ कि stashfin ऐप से आप कैसे लोन अप्लाई करेंगे। तो अगर आप भी stashfin ऐप से लोन अप्लाई करना चाहते हैं तो वीडियो को कंप्लीट देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आपको हमारे हर एक आने वाले वीडियो की जानकारी फटाफट मिलती रहे। और वीडियो को लाइक नहीं की है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, stashfin ऐप से लोन लेने के लिए सबसे पहले आप stashfin loan app को अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लेंगे। दोस्तों, stashfin loan app डाउनलोड करने का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। उस लिंक पे क्लिक करके आप बहुत ही आसानी से stashfin loan app को डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए, मेरा पहले से इंस्टॉल है, मैं ओपन कर लेता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें आपको कैसे लोन अप्लाई करना है। जैसे ही दोस्तों आप stashfin loan app को इंस्टॉल करके ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार इंटरफेस शो होगा, जहां पे आपको इस ऐप के कुछ हाईलाइट देखने को मिल जाएंगे। इसको आप रीड कर सकते हैं। देन इसके बाद आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, आपको यहाँ पे लैंग्वेज चूज करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, कंटिन्यू इन इंग्लिश और हिंदी में जारी रखें। अगर आप हिंदी में सबको यूज करना चाहते हैं तो हिंदी में भी कर सकते हैं। चलिए मैं इंग्लिश में यूज करूंगा तो मैं कंटिन्यू इन इंग्लिश को सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब दोस्तों इसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे इंटर करना है। आपको मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन मिल रहा है। अब दोस्तों मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद आपको यहाँ पे प्रोसीड सिक्योरली का ऑप्शन दिख रहा है। आप सिंपल प्रोसीड सिक्योरली ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब आपको कुछ परमिशन अलाउ करना है, तो जैसे कि लोकेशन का एक्सेस आप अलाउ करेंगे, फ़ोन कॉल का एक्सेस आप अलाउ करेंगे, एसएमएस मैसेज का एक्सेस आप अलाउ करेंगे। अब आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई होगा, कुछ सेकंड आपको वेट करने हैं। देख सकते हैं मेरा मोबाइल नंबर वेरीफाई हो चुका है। अब मोबाइल नंबर वेरीफाई होने के बाद आपको यहाँ पे एम पिन सेट करने के लिए बोला जाएगा, तो आप फोर डिजिट का एम पिन सेट कर लेंगे ताकि जब भी आप नेक्स्ट टाइम इस ऐप में लॉगिन होंगे तो आपको उस एम पिन की ज़रूरत होगी। तो आप इनेबल एम पिन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आप अपने हिसाब से जो एम पिन रखना चाहते हैं वो एम पिन आप यहाँ पे डाल देंगे। और एम पिन को एंटर करने के बाद दोबारा आप एम पिन को कंफर्म करेंगे तो फिर से आप एम पिन को डालेंगे। अब आपके सामने इस प्रकार फॉर्म आ जाता है लोन अप्लाई करने के लिए। तो सबसे पहले आपको इस फॉर्म में अपना फुल नेम एंटर करना है। देन इसके बाद आप अपना पिन नंबर डालेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दो चेकबॉक्स दिख रहा है। एक में बताया गया है yes I have referral code. अगर आपके पास रेफरल कोड है तो इसको टिक करेंगे, अगर नहीं है तो इसको छोड़ देंगे। इसके बाद बताया गया है receive offer and notification on WhatsApp. तो अगर आप व्हाट्सएप पे नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं तो ये ऑलरेडी ठीक रहेगा। इसके बाद आप सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे दोस्तों आप अपना नाम और पेन नंबर डाल के सबमिट कर देते हैं तो देख सकते हैं ये आपको पहले ही बता देता है कि आपको यहाँ से कितने रुपये तक का लोन मिल जाएगा। तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पे दो प्रकार का लोन यहाँ पे दिखने को मिल रहा है, एक पैंतीस हज़ार रुपये का और एक तीन लाख रुपये तक का।
तो चलिए हम यहाँ पे पैंतीस हज़ार रुपये वाला लोन अप्लाई करके देखेंगे। हमें उतना ज़्यादा अमाउंट का लोन नहीं लेना है, तो हम चलिए यहाँ पे हम पैंतीस हज़ार वाला लोन अप्लाई करेंगे। तो सिंपल आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है गेट इन टू क्लिक्स, इस ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे।
अब यहाँ पे दोस्तों जैसे आप get in two clicks option पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं अब आपको यहाँ पे केवाईसी कंप्लीट करना होगा। तो केवाईसी कंप्लीट करने के लिए सिंपल आप कंप्लीट ई केवाईसी ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही दोस्तों आप कंप्लीट ई केवाईसी ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं अब आपको डायरेक्ट ये डिजी लॉकर के पेज पे लेके आएगा, जहां पे आपको अपना आधार नंबर एंटर करना है। तो यहाँ पे आप अपना आधार नंबर डालेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा कोड मिलेगा, सेम कैप्चा कोड को कैप्चा बॉक्स में डालेंगे। देन इसके बाद आप नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आधार डिटेल डाल के नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, अब आपके आधार रजिस्टर्ड मोबाइल पे C D G O T P send किया जाएगा। वो ओ टी पी आप यहाँ पे डालेंगे। देन इसके बाद कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही दोस्तों आप आधार ओटीपी डाल के कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपका आधार नंबर सक्सेसफुल यहाँ पे वेरीफाई हो जाता है। देख सकते हैं आपको यहाँ पे मैसेज मिल जाता है कि आपका आधार वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो चुका है। अब जैसे आपका आधार वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो जाता है, अब आपको अपना बैंक अकाउंट डिटेल्स यहाँ पे देना होता है, जिस बैंक अकाउंट में आप लोन के पैसे को लेना चाहते हैं। तो सबसे पहले आप अपना बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे डालेंगे, बैंक अकाउंट नंबर को दोबारा री इंटर करेंगे। इसके बाद आप अपना बैंक का एफसी कोड डालेंगे। इसके बाद आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप बैंक अकाउंट डिटेल डाल के कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, आपका बैंक अकाउंट डिटेल फिर से यहाँ पे शो हो जाएगा और आपका ब्रांच नेम भी यहाँ पे शो हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे नीचे कंफर्म ऑप्शन दिख रहा है, आप कंफर्म ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप बैंक अकाउंट डिटेल डाल देते हैं, अब आपको कुछ डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करने होंगे। जैसे कि सबसे पहले आपको अपना एक सेल्फी अपलोड करना होगा, लाइव सेल्फी आपको क्लिक करना होगा। तो आप सेल्फी क्लिक करने के लिए सिंपल टेक फोटो पे क्लिक करेंगे तो आपका फ्रंट कैमरा स्टार्ट हो जाएगा। आप अपना सेल्फी को क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों सेल्फी क्लिक करने के बाद अब आपको अपना पैन कार्ड का भी फोटो अपलोड करना हो तो आपको पैन कार्ड का फोटो अपलोड करने के लिए टैग फोटो पे क्लिक करेंगे, आपका बैक कैमरा स्टार्ट हो जाएगा। आप अपना पैन कार्ड का फोटो को क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों पैन कार्ड अपलोड करने के बाद अब आपको अपना आधार कार्ड को भी अपलोड करना होता है। तो सिंपल आपको आधार कार्ड अपलोड करने के लिए सबसे पहले आधार नंबर डालेंगे। इसके बाद आप टैग फोटो ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपका बैक कैमरा स्टार्ट हो जाएगा। आप अपना आधार कार्ड का फ्रंट साइड और बैक साइड दोनों साइड अपलोड करेंगे। इसके बाद कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब जैसे आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर देते हैं, अब आपको फिर से कुछ पर्सनल डिटेल यहाँ पे फिल करने होंगे। जैसे कि यहाँ पे आपको पर्सनल ईमेल आईडी डाल देना है, आप अपना पर्सनल ईमेल आईडी डालेंगे। इसके बाद आप अपना मंथली इनकम डालेंगे कि आप मंथली कितना इनकम करते हैं। इसके बाद आप यहाँ पे आप अपना कंपनी नेम डालेंगे, जिस कंपनी में आप जॉब करते हैं। इसके बाद आप अपना ऑक्यूपेशन टाइप को चूज़ करेंगे। अगर आप जॉब नहीं करते हैं तो यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड भी लिख सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पे ऑक्यूपेशन टाइप में सेलेक्ट करेंगे क्या आप क्या काम करते हैं। अगर आप सैलरीड पर्सन हैं, आप जॉब करते हैं तो सैलरीड सेलेक्ट करेंगे। अगर आप अपना खुद का काम करते हैं, बिजनेस करते हैं तो आप सेल्फ एम्प्लॉयड को सेलेक्ट करेंगे। अब दोस्तों ऑक्यूपेशन सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना एड्रेस यहाँ पे फिल करना होता है। तो सबसे पहले यहाँ पे हाउस फ्लैट नंबर मांगा गया तो आप अपना हाउस फ्लैट नंबर डालेंगे। एड्रेस लाइन में अपना एड्रेस डालेंगे, विलेज नेम डालेंगे, अगर सिटी में रहते हैं तो सिटी नेम डालेंगे। इसके बाद एड्रेस लाइन टू में आप अपना आप अपना police station name, district name डाल देंगे। इसके बाद सिटी में आप अपना सिटी नेम डालेंगे। इसके बाद आप अपना एरिया का पिन कोड डालेंगे। इसके बाद आप यहाँ पे लैंडमार्क दे देंगे। लैंडमार्क में जैसे कि आपके बगल में कोई भी मंदिर मस्जिद है वो लैंडमार्क आप यहाँ पे डालेंगे। देन इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
अब जैसे आप एड्रेस डिटेल डाल देते हैं तो देख सकते हैं अब आप आ चुके हैं नेक्स्ट स्टेप में। तो जहां पे अब आपको लोन अमाउंट को बैंक में ट्रांसफ़र करने के लिए अपने बैंक अकाउंट में ई मैंडेट सेट करना होगा। तो ई मैंडेट सेटअप करने के लिए आपका बैंक अकाउंट डिटेल शो हो जाएगा, जो बैंक अकाउंट डिटेल आप पहले फिल किए हैं। तो इसके बाद आपको ऑप्शन मिल रहा है generate E N A C H, तो इस ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। तो दोस्तों ई मैंडेट क्या होता है ये मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप अपने बैंक अकाउंट में ई मैंडेट कर लेते हैं तो आप जो लोन लेंगे stashfin ऐप से उसकी जो मंथली ईएमआई होगी वो आपके बैंक अकाउंट से पर मंथ ऑटोमेटिक कट होते जाएंगे। तो सिंपल आप generate E N A C H option पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं ई मैंडेट करने के लिए आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे, एक नेट बैंकिंग का और एक डेबिट कार्ड का। तो अगर आपके पास नेट बैंकिंग है तो आप नेट बैंकिंग से बहुत ही आसानी से अपने बैंक अकाउंट में ई मैंडेट सेटअप कर सकते हैं। अगर आपके पास नेट बैंकिंग नहीं है तो आप डेबिट कार्ड को सिलेक्ट करेंगे। तो चलिए हम यहाँ से नेट बैंकिंग को सिलेक्ट करते हैं। अब दोस्तों नेट बैंकिंग या फिर डेबिट कार्ड को सिलेक्ट करने के बाद अब आपको टर्म कंडीशन को एक्सेप्ट करना होता है, तो आप टर्म कंडीशन के चेकबॉक्स पर टिक मार्क लगाएंगे। इसके बाद आप प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। करेंगे अगर आप नेट बैंकिंग सिलेक्ट किए हैं तो नेट बैंकिंग का यूजर नेम पासवर्ड डाल के अपने बैंक अकाउंट को वेरीफाई करेंगे। और अगर आप डेबिट कार्ड को सिलेक्ट किए हैं तो डेबिट कार्ड का डिटेल्स देके, जैसे कि एटीएम कार्ड का card number, CVV number, expiry date डाल के आप अपने बैंक अकाउंट में इमीडिएट सेट करेंगे। तो चलिए मैंने नेट बैंकिंग को सेलेक्ट किया है तो मैं यहाँ पे अपना नेट बैंकिंग का नेम पासवर्ड डाल के अपने बैंक अकाउंट को वेरीफाई कर लेता हूँ। अब जैसे दोस्तों आप अपने बैंक अकाउंट में ई मैंडेट सेटअप कर लेते हैं तो देख सकते हैं आपका लोन एप्लीकेशन सक्सेसफुल यहाँ पे अप्रूव हो जाता है। देख सकते हैं मुझे कंग्रेचुलेसन का मैसेज मिल चुका है और यहाँ पे बताया गया है your application has been successfully approved. तो दोस्तों देख सकते हैं मेरा जो लोन अमाउंट है वो यहाँ पे अनलॉक हो चुका है और मुझे टेनर मिला है बारह महीनों के लिए और जो मुझे ई एम आई पे करनी होगी वो ई एम आई भी यहाँ पे शो हो रहा है। जैसे पैंतीस हज़ार रुपये का लोन ले रहे हैं बारह महीनों के लिए तो मुझे तीन हज़ार छः सौ बाईस रुपये पर मंथ पे करने होंगे। अब आपको नीचे टर्म और कंडीशन का चेकबॉक्स दिख रहा है, इसको आप फिर से टिक मार्क लगाएंगे। इसके बाद आप गेट फंड नाउ ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप गेट फंड नाउ ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुल सबमिट हो चुका है। आपको यहाँ पे thank you का मैसेज मिल जाएगा। अब दोस्तों जैसे आपका लोन एप्लीकेशन सबमिट हो जाता है तो आपका लोन का पैसा साथ के साथ आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं होता है, आपको ट्रांसफ़र करना पड़ता है। तो इसके लिए आप फिर से stashfin loan app को ओपन करेंगे। अब जैसे आप फिर से ऐप को ओपन करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार डैशबोर्ड शो हो जाएगा। आप जितने भी लोन अप्लाई किए हैं, जो आपका अप्रूव्ड लोन अमाउंट है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब सिंपल आपको बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने के लिए गेट फंड्स का ऑप्शन दिख रहा है, इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब जैसे आप गेट फंड ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको लोन अमाउंट सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है कि आप कितना लोन अमाउंट अभी अपने बैंक में ट्रांसफर करना चाहते हैं। आप यहाँ पे लोन अमाउंट को सिलेक्ट करेंगे। तो चलिए हमें यहाँ पे पूरा अमाउंट ट्रांसफ़र करना है अपने बैंक अकाउंट में, तो हम टोटल अमाउंट यहाँ पे पैंतीस हज़ार रुपये हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लिए हैं। इसके बाद आपको choose your EMI plan का ऑप्शन दिख रहा है, फिर से आप choose your EMI plan option पे क्लिक करेंगे। आपके सामने फिर से आपका लोन का डिटेल्स आ जाएगा। जैसे कि आप लोन अमाउंट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। टेनर यहाँ पे बारह महीनों के लिए देख सकते हैं आपको टेनर मिलेगा। अगर आप टेनर को कम करना चाहते हैं तो कम कर सकते हैं। और यहाँ पे आपका ईएमआई अमाउंट फिर से शो हो जाएगा। अब आपको सिंपल कंटिन्यू ऑप्शन दिख रहा है, कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
अब जैसे आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, आपका बैंक अकाउंट डिटेल यहाँ पे शो हो जाएगा। तो आपको अपना बैंक अकाउंट डिटेल को चेक करना है, देन कंफर्म ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप बैंक अकाउंट डिटेल को कंफर्म कर लेते हैं, आपका लोन का पैसा आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाता है। तो दोस्तों ये अमाउंट आपके अकाउंट में तुरंत भी क्रेडिट हो जाता है, साथ ही कभी-कभी टाइम भी लग जाता है। तो दो से दस मिनट के अंदर आपके बैंक में ये पैसा ट्रांसफ़र हो जाता है। अब दोस्तों चलिए हम लोन लेने के बाद लोन अमाउंट को कैसे रीपेमेंट करेंगे इसके बारे में भी हम आपको यहाँ पे बता देते हैं। तो दोस्तों आपके लोन की जो मंथली ईएमआई होगी वो आपके बैंक अकाउंट से भी पर मंथ ऑटोमेटिक कट लिए जाएंगे। और अगर मान लीजिए आपके पास पैसा आ जाता है और आप चाहते हैं कि एक बार में ही हम अपने लोन के पैसे को रीपेमेंट कर दें, तो इसके लिए आपको यहाँ पे पे नाउ का ऑप्शन दिख रहा है, पे नाउ ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आप net banking, debit card, credit card या फिर आप यूपीआई के थ्रू अपने लोन के पैसे को एक बार भी रीपेमेंट कर सकते हैं। तो ये है दोस्तों stashfin ऐप, इसमें इस प्रकार से लोन के लिए अप्लाई किया जाता है और इस प्रकार आप अपने लोन के पैसे को बैंक में ट्रांसफर कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस दिखा दी है। आशा करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन है वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए और वीडियो को आगे शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.